Hello guys, welcome back to my channel. आज हम यहाँ पे Circular Plazzo Cutting और स्टिचिंग करना सीखेंगे। ये मेरा ओल्ड Circular Plazzo है, तो हम इसका मेज़रमेंट लेके आज lining वाला plazzo यहाँ पे cutting और stitching करेंगे। देखिए ये मेरा आसन है, मैंने इसको फोल्ड करके रखा हुआ है। पहले हम अपनी लेंथ को मेज़र करेंगे। मेरी लेंथ है यहाँ पे थर्टी फोर इंचेस और जो मेरा आसन है यहाँ पे वो है ट्वेल्व इंचेस। ये मेरा ट्वेल्व इंचेस है और यहाँ से है मेरा फिफ्टीन एंड हाफ इंचेस, यानी हम सिक्सटीन इंचेस यहाँ से लेंगे। और उसके बाद हम अपनी lining पे पहले इसको कट करेंगे। lining को स्ट्रेट करके यहाँ पे मैंने बिछा लिया है और ये मेरी दो लेयर है यहाँ पे, मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए मैंने दो लेयर में इसको बिछाया है। अब मैं इसको ट्रायंगल में फोल्ड करूँगी। इसको मैंने ट्रायंगल में फोल्ड किया है। एक किनारे को उठा के मैंने यहाँ पे देखिए इस किनारे को ऐसे उठाया और यहाँ पे रख लिया। ये मेरा यहाँ पे ट्रायंगल में फोल्ड हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो मैंने निशान लगाए हैं वो मैंने यहाँ पे कैसे लगाए हैं। जो मेरा ऊपर की तरफ पोर्शन है वहाँ पे नीचे हमें फिफ्टीन इंचेस लिया है, ऊपर हमें इलेवन एंड हाफ इंचेस चाहिए। इलेवन इंचेस हमारा stitching के आ, करने के बाद चाहिए और इलेवन इंचेस हमें यहाँ पे इलेवन एंड हाफ इंचेस सिलाई समेत चाहिए। तो हमें यहाँ पे सेंटर में से निशान लगाया है। यहाँ पे हमारा इलेवन एंड हाफ इंचेस आएगा। तो इंची टेप के कॉर्नर को मैंने ऊपर की तरफ रखा है और यहाँ पे ऐसे घुमा दिया है। तो ये मेरी राउंड शेप में इलेवन एंड हाफ इंचेस आ गया। जैसे मैंने इंची टेप को घुमाया आप भी ऐसे ही घुमाएं। एक बार मैं फिर आपको यहाँ पे दिखाऊंगी कि मैंने यहाँ पे कैसे राउंड शेप में इसको घुमाया है। जो मेरा कॉर्नर है ऊपर वाला, ध्यान दें गाइस, हम इंची टेप को वहाँ पे रखेंगे। ये वाला कॉर्नर है, ऊपर से हमें इंची टेप को नहीं घुमाना है, नीचे से ओनली हम यहाँ पे घुमाएंगे। तो ये मेरा देखिए थर्टीन इंचेस पे यहाँ पे आ रहा है। और अब हम इसको चेक करेंगे तो ये मेरा इलेवन एंड हाफ इंचेस यहाँ पे है। जितना हमें चाहिए था वो हमें यहाँ पे मिल चुका है। और नीचे से हम देखिए यहाँ पे इलेवन इंचेस पे मैंने निशान लगाया है, क्योंकि वन इंच मैंने इलास्टिक का ऊपर की तरफ छोड़ा है, जो कि हम एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ फोल्ड लगा के इलास्टिक को डालेंगे। अगर आपकी इलास्टिक वन एंड हाफ इंचेस की है तो आप वन एंड हाफ इंचेस ऊपर की तरफ छोड़ दें। मैंने वन इंचेस छोड़ा है और यहाँ पे दो इंच अंदर की तरफ इसे कर लिया है। यहाँ पे ऐसे निशान लगाया और ये मेरा आसन यहाँ पे मैंने ऐसे शेप दे दी। और अब मैं यहाँ पे ऐसे चेक करूँगी, देखिए मेरा सिक्सटीन इंचेस यहाँ पे रेडी हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने निशान लगाया है अपनी लेंथ का। जो मेरी lining है, lining को हम मेन फैब्रिक से थ्री या फोर इंचेस यहाँ पे कम रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऐसे निशान लगाया और जो मेरा कॉर्नर है वहाँ पे इंची टेप को रख के अब मैंने यहाँ पे ऐसे मेज़र कर लिया कि मेरा यहाँ पे फोर्टी फोर इंचेस आ रहा है। तो ऊपर से हमें इंची टेप को नहीं घुमाना है, ओनली हम नीचे से मैंने इंची टेप को राउंड शेप दी है। देखिए ऐसे ऐसे घुमाया और यहाँ पे ऐसे करके निशान लगा दिया। तो ये निशान मेरा कंप्लीट हो गया। ऐसे ही यहाँ पे देखिए जो मेरा कपड़ा यहाँ पे कम पड़ रहा है यहाँ पे हम जोड़ देंगे। ऑब्वियसली यहाँ पे जब हम Circular Plazzo बनाते हैं तो हमारा यहाँ पे जोड़ ज़रूर आता है। तो यहाँ पे हम एक्स्ट्रा कपड़ा लगाएंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगी। पहले हम इसको कट कर लेते हैं।
देखिए मैंने कट कर लिया इसको। अब ये देखिए जो मेरा कपड़ा नीचे से बचा है इसको हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे और जो ये मेरा जोड़ है, जो मैं कपड़ा यहाँ पे डालूँगी उसको मैं नीचे की तरफ कर लूँगी, यानी जो मेरा plazzo है यहाँ पे देखिए इसको मैं ऐसे फोल्ड करके रखूँगी। देखिए मैंने जो मेरा कपड़ा था जिसको हम कट करेंगे वो मैंने नीचे रख लिया, क्योंकि नीचे इसलिए रखा है क्योंकि जो हमने कट किया है वो शेप हमें प्रॉपर ऊपर की तरफ दिखाई दे रही है, ताकि हम इसको इजीली कट कर सकें। इसलिए हमने यहाँ पे इसको इक्वल करके और ध्यान से इसको रखा है और इसको कट कर दिया। ऐसे ही मैं अब अपने मेन फैब्रिक को नीचे की तरफ बिछाऊंगी। ये देखिए कट हो गया है। मेन फैब्रिक को जैसे मैंने lining को बिछाया ऐसे ही मैं मेन फैब्रिक को बिछाऊंगी ट्रायंगल में। ट्रायंगल में देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। मेन फैब्रिक की लंबाई है जो वो हमारी देखिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा ली है, क्योंकि मेन जो lining है वो हमारी थोड़ी कम लेंथ की होती है और इसलिए मैंने अपनी मेन फैब्रिक की लंबाई देखिए ये मेरा कॉर्नर है यहाँ पे जो मैंने कट किया है यहाँ से, बिल्कुल इसके किनारे के ऊपर मैंने इंची टेप को रखा और नीचे वाली शेप मैंने प्रॉपर दे दी, जैसे मैंने lining पे दी थी ऐसे मैंने मेन फैब्रिक पे दे दी। और जो ये मेरी थोड़ी सी शेप यहाँ पे किनारे पे बच रही है, यहाँ पे भी मेरा कपड़ा आएगा थोड़ा जोड़, जैसे मैंने lining में दिया है वैसे मैं नीचे मेन फैब्रिक में भी दे दूँगी। अब हम इसकी stitching करेंगे। को कट करने के बाद जो मेरा lining का यहाँ पे जोड़ था मैंने उसको स्टिच कर लिया है। मेन फैब्रिक को भी मैंने स्टिच कर लिया है जो मेरे जोड़ थे। और यहाँ पे देखिए जो मेरे आसन है दोनों पोर्शन को, जो lining के मैंने दो पीस यहाँ पे कट किए थे ना, फ्रंट और बैक, तो हम इसको ऐसे खोल लेंगे और जो मेरा एक तरफ का आसन है उसको हम स्टिच नहीं करेंगे, तो एक तरफ वाले आसन को ही हमें स्टिच करना है। यानी हम देखिए दूसरी तरफ के आसन को यहाँ पे ऐसे पकड़ेंगे और इसको खोल लेंगे, यानी कि हमें सेंटर वाला जो आसन है उसी को हम स्टिच करेंगे। ऐसे ही मैं मेन फैब्रिक को मैंने स्टिच किया है। नीचे से मैंने जोड़ थी जो मेरे कॉर्नर पे, मैंने ये देखिए उसको भी स्टिच कर लिया है। और अब देखिए हम इसको ओवरलैप करके रखेंगे। ये जोड़ का देखिए दोनों आसन को मैं ऐसे सेंटर में पकड़ूंगी और जो मेरे ऊपर के किनारे हैं, जो मेरी lining और मेन फैब्रिक को हम यहाँ पे जोड़ देंगे ऊपर से, ओनली ऊपर से हमें जोड़ना है। देखिए ऊपर से मैंने इसको जोड़ दिया। जोड़ने के बाद हम यहाँ पे अपनी इलास्टिक को स्टिच करेंगे। अभी हमें आसन को दूसरी तरफ वाले आसन को हमें नहीं जोड़ना है, हम यहाँ पे पहले इलास्टिक को स्टिच करेंगे, फिर बाद में हम दूसरे आसन को यहाँ पे स्टिच करेंगे। हमारी यह इलास्टिक यहाँ पे वन इंचज़ की है, तो मैं यहाँ पे वन इंच की इलास्टिक लगाऊंगी। वन इंच की इलास्टिक हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये देखिए lining को मैंने ऊपर की तरफ रखा है और जो एक्स्ट्रा हमें ऊपर की तरफ जो हमें इलास्टिक लगानी है उसके लिए मैंने थ्री इंच की एक पट्टी ली है, क्योंकि मेरी जो इलास्टिक है वो वन इंच की है। वन इंच के लिए हम यहाँ पे दो इंच हमारा मेन उसका आएगा और जो हाफ हाफ इंच है वो हमारा अंदर फोल्ड करने का आएगा, इसलिए हमने तीन इंच की पट्टी यहाँ पे ली है। पहले हम पूरी पट्टी को अपने जो ऊपर का घेर है उसमें स्टिच कर देंगे। लंबाई हमने अपने plazzo के कमर के अकॉर्डिंग ली है, जितना हमारा ऊपर का घेर है पूरे घेर में हम यहाँ पे देखिए मेरा आसन आ गया है यहाँ पे, पूरे में हम एंड तक इस पट्टी को स्टिच कर देंगे। देखिए यहाँ तक जहाँ तक मेरा आसन है यहाँ तक मैं इसको स्टिच कर दूँगी। ये मैंने पट्टी को स्टिच कर दिया है तो ये सिलाई मेरी सीधी तरफ आ रही है। तो इस पट्टी को देखिए हम सीधी तरफ फोल्ड करेंगे ऐसे और यहाँ पे दिख इस सिलाई को यहाँ पे ऐसे छुपा देंगे नीचे की तरफ। तो ये मेरी इलास्टिक है वन इंच की, कमर की फिटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे जितनी हमारी कमर है उससे मैंने फाइव इंचेस अपने इलास्टिक को कम कट कर लिया है। तो अब हम देखिए यहाँ पे किनारे ऐसे इसको फोल्ड करके यहाँ पे लगाएंगे और इसके किनारे को यहाँ पे स्टिच कर देंगे। तो ये इलास्टिक हमारी यहाँ पे स्टिच हो गई है। और स्टिच करने के बाद अब हमारी जो पट्टी है ऊपर की तरफ, हम इसी पट्टी के ऊपर ही सिलाई लगाएंगे, इलास्टिक के ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है। और ऐसे करके हम इसको स्टिच करेंगे। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे अपनी इलास्टिक को स्टिच कर रहे हैं। ओनली हम कपड़े के ऊपर स्टिच करेंगे, इलास्टिक के ऊपर ध्यान दें, हमें stitching नहीं करनी है। और उसके बाद जब हमारी इलास्टिक हमें कम लगने लगे तो हम इसको ऐसे खींच लेंगे, कपड़े में पीछे बल आ जाएंगे तो अपनी इलास्टिक को आगे की तरफ ऐसे खींचेंगे और एंड तक इसको स्टिच करेंगे। एंड में कैसे स्टिच करना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए ऐसे अच्छे से खींच लेंगे हम कपड़े को और पूरे ऊपर की तरफ हम अपनी इलास्टिक को स्टिच कर देंगे। तो ये देखिए हमारा एंड एंड पॉइंट आ गया है। एंड पॉइंट में भी जैसे हमने स्टार्टिंग में इलास्टिक को कॉर्नर से यहाँ पे ऐसे स्टिच किया था, ऐसे ही इसको स्टिच कर देंगे ताकि हमारी इलास्टिक जो है वो यहीं पे फिक्स हो जाए, वो अंदर की तरफ ना भागे। उसके बाद हम देखिए पूरे फैब्रिक को ऐसे खींच लेंगे अपनी जो हमारी इलास्टिक है, ताकि जो हमारे बल हैं वो फ्रंट और बैक में इक्वली हो जाएं। देखिए इक्वली आ गए हैं, हमने इलास्टिक को अच्छे से खींच लिया है। अब हम दूसरी तरफ के आसन को यहाँ पे स्टिच कर देंगे। देखिए दूसरी तरफ के आसन को मैंने बाद में स्टिच किया है जब हमारी इलास्टिक यहाँ पे स्टिच हो गई है। अब हम देखिए इसके सेंटर में यहाँ पे इसको अच्छे से खींचेंगे और इसके सेंटर में एक सिलाई देंगे ताकि हमारी इलास्टिक मुड़े ना। और अब हम इसके खींचेंगे इसको और इसके सेंटर में सिलाई देंगे। उसके बाद गाइस जो हमारी lining है, lining का नीचे वाला जो पोर्शन है उसको फोल्ड करेंगे और मेन फैब्रिक के भी पोर्शन को हम फोल्ड करेंगे, जो हमारी मोहरी है नीचे से उसको हम फोल्ड करेंगे। उसके बाद जो हमारा क्रॉच एरिया है नीचे से हम अपने plazzo को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद गाइस हमारा plazzo यहाँ पे रेडी हो जाता है।
उसके बाद आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ये देखिए मेरा plazzo यहाँ पे रेडी हो गया है। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें गाइस कि आपको मेरा plazzo कैसा लगा। And thanks for watching.